मध्य प्रदेश में 2023 में होने वाले विधानसभा चुनाव की तैयारी में राजनीतिक दल अभी से जुट गए हैं। भिंड के राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि मध्य प्रदेश में हाशिए पर चली गई कांग्रेस को भिंड जिले में लहार के अभेद्य किले के साथ पूरी भिंड जिले की पांचों विधानसभाओं पर अपनी वापसी की रणनीति पर अभी से काम करने की जरूरत है। हाल ही में लहार दौरे पर आए भाजपा प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने बयान दिया था कि लहार पर भगवा ध्वज काबिज करेंगे। वीडी शर्मा के इस बयान के बाद कांग्रेस के आला पदाधिकारी और कार्यकर्ता एकजुट होकर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा के सपने को चूर चूर करने की रणनीति तैयार करने लगे हैं। भिंड जिले के पूर्व कैबिनेट मंत्री चौधरी राकेश सिंह के निजी आवास पर प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया, जिसमें लहार विधायक डॉक्टर गोविंद सिंह भी मौजूद रहे। इस दौरान दोनों कांग्रेस नेताओं ने कांग्रेस आलाकमान और कार्यकर्ताओं को ये संदेश दिया कि हम एक हैं और आपके साथ खड़े हैं। राजनीतिक जानकारों का मानना है कि यही वो दोनों कांग्रेस के कद्दावर नेता हैं जो एक और एक दो नहीं बल्कि एक और एक 11 हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान गोविंद सिंह ने बताया कि पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ 23 फरवरी को भिंड आ रहे हैं। उन्होंने कहा कि शिवराज सरकार के जनता से किए गए झूठे वादों और उनके इरादों को आम जनता के सामने उजागर करने और आम जनसभा के माध्यम से भाजपा सरकार के झूठे वादों की कलाई खोलने के लिए 23 फरवरी को पूर्व मुख्यमंत्री भिंड आएंगे। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि वे आम जन की परेशानियों को सुनकर भाजपा सरकार से सवाल भी करेंगे। साथ ही कांग्रेस के घर घर चलो अभियान के तहत आमजन से सहयोग भी मांगेंगे। इसके अलावा ये भी बताया गया कि वो भिंड में जनसभा को संबोधित करेंगे और साथ ही ओलावृष्टि के चलते जिन किसानों की फसलें नष्ट हुई उन गांवों का भ्रमण भी करेंगे। इस कार्यक्रम में कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता और आमजन भी मौजूद रहेंगे। समाचार प्लस के लिए भिंड से पीयूष बिरथरिया की रिपोर्ट।